हेलो गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम बैक तो आज है हमारा ट्रिप का फोर्थ डे और अभी बाच्चु के सुबह के साड़े साथ और अभी हम निकल पड़े यहां पे होट्स्रिंग है वहां पे और और अध्यू जी का मंदिर और यहां पे हमारी तो रात में नहीं दीखा रहा पर थी इस्टा टेम्परेजर था कि इतना पहने थे फिर भी ठंड कमनी हो रही थी सामने देख सकते हो बर्फ का माउंट है और नीचे भी देखो जिता भी पानी बह रहा था टेम्परेजर के ओजासे उसका बर्फ बन चुका था लिटरली वह देखो यह वह सही है संलेट अच्छा सा गिर रहा है माउंटन पर हम होट स्प्रिंग की तरफ आ चुके हमारे कैंप से ज्यादा दूर नहीं है पास यह है पुरिद्र को भाई यह होट स्प्रिंग नैच्रल गरम पानी ठीक है भाई मतलब यहां के ट्रों टेंपरिजर के हिसाफ से वह सही है पानी अच्छा गरम है प्रों उपर देखो श्यूजी का मंदिर वह श्यूजी का मंदिर हम यहां पर थोड़ा अब भी फ्रेश हो जाएंगे और फिर मंदिर में दर्सिंग ले जाते तो भाई यह देखो यह है होट स्प्रिंग का उन्होंने भी एक आउटलेट बना लिया है जो कि पेले यहां हुआ करता था हमने उसमें अभी ना लिया ह है गरम-गरम पानी से तो भाई यह देखो यह है श्यू मंदिर जो कि होट स्प्रिंग के बिल्कुल साइड में तो हमने अभी-अभी ना लिया अब हम दर्सिंग करते है अ हुआ हुआ है है अब हम चलते अपने बेस केम अभी हम ब्रेकफास्ट करके थोड़ा सा इस लोकेशन पाए यहाँ पर हम फोटो से बगेरा कर सके सब फोटो निकाल रहे है यह देखो अभी हम सुबह के लगबख साड़े दिस बच चुके और हमारा ब्रेकफास्ट होने के बाद अब हम डिसेंडिंग कर रहे हैं तो हमारा सब बैक पैक वगेर हो चुका है और हम पहाड उतरने के लिए इस तरह से हमारा खीरगंगा से डिसेंडिंग चालू हो गया है और सबने अच्छा खासा रेकफास्ट कर लिया है तो सारे फुल जोश में लग रहे हैं चलिए मिलते हैं हम डेड़ घंता ट्रेक करने के बाद अभी हम लंच कुछ तो खाने के लिए बेटे हैं जो बाद के बाद हम निकल पड़े रिमेनिंग वह कंप्लेट करने अब बच्चुके बारा बचकर पट्यूफाइफ मिनिट्स और सबने थोड़ा-थोड़ा खा लिया है तो एनर्जी लेवल थोड़ा बढ़ गया है तो चलिए मिलती आगे तो इस तरह से यह जो वाटरफल हमने आते वक्त देखा था यह हमारा ट्रेकिंग का 50% जो की मिंड़ पॉइंट हम बोल सकते और यहाँ से जो उपर है भाई तोड़ा गंदा हाइकिंग है लेकिन एक दुसरे की मदद से आप आ सकते हो नीचे तक और और वो जो क्रॉस करने के लिए ब्रीज क्रॉस करने के लिए आप देखे भी न तो शिर्फ दो-तिन लकडिया है बाकी कुछ है नहीं तो वहाँ से भी आपको वह संबल के जाना है मतलब वन परसें अड़ टाइम उनली आप देखो तो देखो कुब गर जैदीते हैं हम चलो शमर्च चलो तो इस तरह से वह लोग ड्राव कर रहें तो में भी कुछ इस तरह से ही यहां से जाके वो ड्राव करना है जैने फाइंटे के बाद हम पहुंच चुक है अपने फाइनल ब्रीज क्रॉसिंग पर हैं हमारा लास्ट ब्रीज है जो हमने सबसे पहले किया इसके बाद थोड़ा सा इजी वाला रास्ता है तो अभी बस आदे गंटे का सफर वाकि है और हम पोच जाएंगे अपने बेस पर फाइनली हमारा जो खिरगंगा ट्रेक है उसके बस कुछ लास्त के पाथ चे टेफ बाकि है और हमने फाइनली खिरगंगा ट्रेक कंप्लिट किया दो दिन में यह यह देको ताम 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 इसने भी तो यह हम आ चुके अपने बेस पॉइंट पर जहां से हमने ट्रेक शुरू किया था अब बच चुके साड़े पाच हमने सुबह साड़े देस पाउने 11 बचे शुरू किया और अब यह खतम हो रहा है अच्छा रग रहा है अब रिवो जाके प्रूम पर ही बना देंगे